प्रदेश में अचानक तापमान में आई गिरावत से शेहर का तापमान कम होने लगा है वही आज सुबह का नियूंतम तापमान पांच टिग्री रहा जिसके साथ ही गुना कलेक्टर भासकर लक्षिकार ने स्कूली छात्र छात्राओं को सुविधा प्रदान करते हुए आगामी दो दिन यानी 30 जनवरी और 31 जनवरी की चुटी का निर्देश जारी किया है यह निर्देश सभी शासकिय, अशासकिय, CVSE, नवोदे, आदी स्कूलों के लिए भी मान्या होगा वही इस निर्देश में साफ तौर पर लिखा है कि नर्सरी और प्राथमिक विध्यालय में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं को दो दिन का अवकाश दिया जाए साथ ही इस निर्देश में स्कूल में पदस्त सभी शिक्षक एवं स्टाफ के लिए यह अवकाश नहीं रखा गया है समस्ट स्टाफ को यथावत अपने अपने विध्यालय में समय से पहुचना होगा